नमस्कार किसान भाइयों, मैं हूं दशरथ धाकड़। एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम chane ki kheti के बारे में बात करेंगे। जैसा कि चने की फसल में फूल से फल बनना शुरू हो चुके हैं, यानी कि चने की फसल में जब गेटे बनना शुरू होते हैं उस समय पर चने की देखरेख कैसे करना चाहिए। किसान भाइयों को एक ऐसा शानदार स्प्रे मैं बताने जा रहा हूं जिससे किसान भाई चने के उत्पादन को आसानी से बढ़ा सकते हैं। आज का यह वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट किसान भाइयों के लिए होने वाला है। किसान भाई वीडियो को पूरा जरूर देखिए, वीडियो को अधिक से अधिक संख्या में लाइक कीजिए, अन्य किसान भाइयों तक आप वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं। भाइयों, चने में जब फूल से घेटे बनना शुरू होते हैं, इस समय पर चने की फसल में एक बार किसान भाइयों को पानी लगा देना चाहिए। किसान भाइयों, इस समय पर पानी लगाने से घेटे आते हैं, उनमें दानों का भराव अच्छे से हो जाता है, दाने की साइज बढ़िया बनती है। किसान भाई चने की फसल में फ्लोरिंग अवस्था पर पानी नहीं दे पाते हैं। ऐसे में किसान भाई जब फूल से गेटे या फल बनना शुरू हो जाते हैं, उस समय पर किसान भाई चने की फसल में आखिरी सिंचाई कर सकते हैं, जिससे सभी फूलों पर फल आते हैं, गेटे एक साथ बनते हैं और चने की क्वालिटी बढ़िया बनती है, जिससे चने का उत्पादन भी बढ़िया निकलता है। किसान भाइयों, इस समय पर किसान भाई चने की फसल में एक स्प्रे भी कर सकते हैं। स्प्रे के रूप में आप एक कीटनाशक ले सकते हैं, क्योंकि चने की फसल में सबसे ज़्यादा इल्लियों का अटैक दाना भराव के समय होता है। चने की फसल में हरी इल्ली अगर लग जाती है तो वो लगातार फसल को काटती रहती है, फसल में फल फूलों को काफ़ी ज़्यादा नुकसान करती है। चने की फसल की कंडीशन के अनुसार ही चने में कीटनाशक देना चाहिए। किसान भाइयों, अगर चने में हल्की फुल्की इल्लियों का अटैक है, आपने पहले ही एक या दो स्प्रे कर लिए हैं, तो आप इमामेक्टिन बेंजोएट सस्ते कीटनाशक का प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा चने की फसल में अगर ज़्यादा इल्लियों का अटैक है तो सिजेंटा कंपनी की एम्प्लिको जैसी हैवी दवाओं का प्रयोग भी आप कर सकते हैं। इसके अलावा आप चने की फसल में एन पी के जीरो जीरो पचास का प्रयोग कर सकते हैं, जिसमें पचास प्रतिशत पोटास पाया जाता है। यह पानी में घुलनशील खाद है। इसमें मौजूद पोटास एक प्रकार से दाना भराव में मदद करता है। चने की फसल में फल फूलों को बढ़ाने का भी काम करता है, दाने की साइज को बढ़ाता है, दाने को मोटा और वजनदार बनाने का काम करता है। यानी कि चने की फसल में इसका प्रयोग करने से काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलता है। अगर आपकी चने की फसल में भी फूल से घेटे बनना शुरू हो चुके हैं, फल बनना शुरू हो चुके हैं, तो उसमें आप यह स्प्रे कर सकते हैं, जिसमें एक कीटनाशक आप ले सकते हैं, साथ ही उसके साथ एन पी के जीरो जीरो पचास का प्रयोग कर सकते हैं। इन दो चीज़ों के अलावा व्यर्थ का खर्चा करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। अगर आपने बहुत दिन से पानी नहीं लगाया है तो इस समय पर सिंचाई भी कर सकते हैं।
जिससे चने की फसल पूरी तरह से पककर तैयार हो जाती है और chane ki paidavar अच्छी होती है। किसान भाइयों, चने की खेती अगर आप करते हैं तो इस प्रकार से चने की देखभाल कर सकते हैं, चने के उत्पादन को बढ़ा सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और अन्य किसान साथियों तक वीडियो को शेयर जरूर करें। जल्द आपसे मिलेंगे नए वीडियो में। धन्यवाद।